जैसल मेर में सीमा सुरक्षाबल की और से जवानों से कोरोना गाइडलाइन्स की पालना करवाई जा रही है सीमा सुरक्षा बलके कमांडेंट जगदीब सिंग संधू ने बताया कि कोरोना की दूसरी लेहर से पहले ही जवानों की वैक्सीन की डोज लगवाई जा चुकी है साथे ही जवानों से कोरोना गाइडलाइन्स की पालना भी करवाई जा रही है पिछले साल जब यह शुरू हुआ था उसी समय में कुछ स्टेंडिंग और प्रिटिंग प्रोसीजर्स पनाये थे उन प्रोसीजर्स को बड़ा सकती से हम अभी फॉलो अभी तक भी कर रहे हैं जिसके कारण हमारा केंपस और हमारी जो सीमा चोकिया हैं वो करोना की कहर से बची हुई है जहां तक वैक्सिनेशन का सवाल है हमने अपने ड्यूटी करने वाले जवनों का शत परतिशत करोना का वैक्सिनेशन फेज वन और फेज टू दोनों डोज जो है हमने उनकी पूरी कर ली है अभी हाल फिला हाल में हमने कोई पिछले एक अफ़े में इसका जो दूसरा ड्राइव है वो शुरू किया है जिसके अंतरगत हमारे जो सीमा प्रहरी है इनके परिवार के सदस्यों को जो 45 साल से उपर है उनका फस्ट डोज वेक्सिनेशन कर दिया है और सेकंड डोज इसका करीपरी हम लोग 25 से 30 दिन के बीच में पूड़ा कर लेगा है